तो इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं Thor love and thunder movie के ट्रेलर के बारे में। जब देखो इसका टीजर आया था ना तो थोड़ा बहुत मुझे काम पसंद आया था, जैसे क्योंकि यार उसके अंदर ज़्यादा चीज़ें देखने को नहीं मिली थी, इसलिए ज़्यादा चीज़ें दिखाओगे तो इसमें देखने को मिलेगा कि यार इसमें कौन है, क्या है, क्या स्टोरी होने वाली है, तो इंटरेस्ट बने ना। लेकिन टीजर इतना अच्छा नहीं लगा था, लेकिन ट्रेलर, ट्रेलर तो वाकई में, वाकई में बहुत बहुत अच्छा लगा है मुझे। क्या मूवी के ट्रेलर में जितनी कहानी हमें देखने को मिलती है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो भैया जो थोर हैं वो पहले जैसे हमने देखा था, जो इन्फिनिटी वॉर है, मतलब कि जो थेनोस में जिसमें वो मार देते हैं, वो बैक में जाके थेनोस से मतलब वो अंगूठी अंगूठी वो मणि वापस लेके आते हैं, सब कुछ ठीक कर देते हैं। उसके बाद जो थेनोस थोर की जो ऐसी हालत थी, वो फैमिली पैक बने हुए थे, अब वो वापस सिक्स पैक बनाता है, काफ़ी बढ़िया एक एक्सरसाइज करते हुए इसके अंदर हमें देखने को मिलता है। ये रंग बिरंगी लाइफ उसकी दिखाई जाती है और अपने आप को वो खोजने पे ढूंढ रहे, मतलब अपने आप को वो खोजना चाह रहे हैं कि मैं क्यों हूँ, क्या हूँ, क्या कर रहा हूँ, किस लिए हूँ धरती के ऊपर, वगैरह वगैरह। वही मन की शांति है, तो वो इसीलिए चल निकलता है कि भैया हाँ ढूंढ लेते हैं अपने आप को। और अब जब ये आगे निकलता है तो इसको मिलती है इसकी एक एक्स, बहुत पुरानी एक्स, बहुत पुराना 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 प्यार इसको मिल जाता है। तो वहां पर एक, एक रंग बिरंगी इसकी लाइफ दिखाई गई है कि हाँ भैया लो तुम पूरे मजे ले लो जिंदगी के। तो ये वाली चीजें जब इसमें देखते हैं तो इंटरेस्टिंग आता है। फिर सबसे बढ़िया चीज जो मुझे इस मूवी में लगी वो है क्रिश्चियन बेल। भाई जैसे उनका लुक इसमें दिखाया गया है, दिल गार्डन गार्डन हो जाता है। मतलब क्या सीन है यार वो, क्या मतलब मैंने फिर से रिवर्स करके मतलब बैक करके इस ट्रेलर को देखा है, मतलब यार ये वाला मुझे वापस देखना है, कितना बढ़िया सुकून देने वाली वो जो सीन, मतलब जो भी क्रिश्चियन बेल को हमें देखने को मिला है इस ट्रेलर के अंदर, बहुत बढ़िया लगा। वैसे एक छोटा सा डर मुझे इस मूवी को लेकर ही है, क्योंकि देखो यार डॉक्टर स्ट्रेंज भैया की जो सेकंड मूवी आई थी मल्टीवर्स मैडनेस ऑफ मल्टीवर्स करके, तो उसमें यार बहुत ज्यादा उम्मीदें लगा ली थी। ट्रेलर जब देखा तो बहुत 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 ही ज्यादा उम्मीदें लगा ली थी, बट मूवी उस उम्मीदों पे खरी नहीं उतरती है। काफी सारी न्यूज आई कि इसके अंदर सीन कट किए गए हैं, मूवी को काफी कम किया गया है, इसकी लेंथ कम की गई है, वो मुझे नहीं पता सही है गलत है, वैसी रूमर्स ही मैंने सुनी है, ऐसी नेट के ऊपर भी आ रही थी, क्या मुझे नहीं पता उसके बारे में। क्या वहां पर बात करते हैं, मतलब फोकस करते हैं अपने Thor and love thor love and thunder movie के ऊपर। तो यहां पर इस ट्रेलर को देखकर उम्मीदें तो कर रही हैं, मतलब मन तो कर रहा है इसके ऊपर उम्मीदें लगाऊं, काफी अच्छी जाने वाली, बट फिर एक रह रह के दिल में डर है कि यार इससे ज्यादा उम्मीदें लगा लें तो यार दिल टूट ना जाए। वैसे टुकड़े बहुत होते हैं ना तो दर्द हो जाता है। वैसे कहानी जो इसमें हमें देखने को मिली है कि जो ये यहाँ पर क्रिश्चियन बेल हैं, ये अब मतलब देवताओं को खत्म करना चाहते हैं, क्योंकि देवताओं से इनकी कोई उम्मीद रह नहीं गई है, वो बस लालची हो गए हैं। अब यहाँ पर कैसे वो देवताओं को खत्म करते हैं और कैसे थोर रोकता है इसको, मतलब जो देवताओं को खत्म करना चाह रहे हैं, और कैसे अपनी गर्लफ्रेंड को फिर से मनाता है या नहीं मनाता, वो ये सारी चीजें जो हैं जब मूवी आएगी तभी बात करेंगे।
कलरफुल ट्रेलर है, एक एंजॉय लग रहा है इसके अंदर जब देखने को मिला तो एक अच्छा एक अनुभव रहा है। खासकर मैं जो एक्साइटेड हूँ, सच में जो मैं एक्साइटेड हूँ, मैं क्रिश्चियन बेल के लिए एक्साइटेड हूँ, मुझे उनके लिए मूवी देखनी है, उनसे मैं उम्मीदें लगा सकता हूँ। एक तो यार जो उनकी परफॉर्मेंस है वो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आती है, और जो यहाँ पर मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर ही देखा है, ऑब्वियसली उसके अंदर रुपए तो नहीं लग रहे थे, थिएटर में जाते हैं तो हिंदी इंग्लिश में देखें तो रुपए देने पड़ते हैं, तो वहां पर हमें चूज करना पड़ता है कि हिंदी देखें या इंग्लिश देखें। ट्रेलर में ऐसा नहीं है, ट्रेलर में तो दोनों ही देख लिए। तो यहाँ पर हिंदी डबिंग की मैं बात करूं तो देखो क्रिश्चियन बेल की जो एक डबिंग हमने बैटमैन की मूवीज में देखी थी या सुनी थी, देखी क्या तो सुनी थी, तो मुझे लगता है कि यार वो वॉइस अगर वापस होती तो काफी अच्छा होता, कि उससे एक कनेक्टिविटी थी, मतलब वो सुनकर काफी अच्छा लग रहा था, अच्छा लगता था जो वो वॉइस है, हम उससे कनेक्ट थे। लेकिन इसके अंदर वो वॉइस वैसी नहीं लगी या वैसी है नहीं, तो वो अगर होता तो काफी और अच्छा होता था। यार मुझे तो ओवरऑल ट्रेलर काफी अच्छा लगा है। आप अपनी राय रख सकते हैं कमेंट सेक्शन में कि आपको कैसा लगा है और आपकी क्या उम्मीद है। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।